Friends, Indian princely state coins के सीरीज में आपका स्वागत है। Unique coins के इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसे कि आपने थंबनेल और टाइटल में देखा होगा, आज का वीडियो Kutch के एक कॉइन के बारे में है। Kutch भी भारत के गुजरात राज्य में स्थित है, जिसकी राजधानी Bhuj है और ये भारत का सबसे बड़ा district है। सोलहवीं शताब्दी से लेकर भारत के स्वतंत्र होने तक काफ़ी सारे राजाओं ने Kutch पर राज किया। उनमें से एक थे Shri Khengarji Sawai Bahadur जी। वो दुनिया के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले राजाओं में से एक और Kutch के रियासत के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले राजा थे, 1875 से लेके 1942 तक। फ्रेंड्स, आज का हमारा ये जो सिक्का है ये Kutch का Tran Dokda है और ये Shri Khengarji Sawai Bahadur जी के शासनकाल में छपा हुआ है। इस तरह के 8 सिक्के होंगे तो एक कोरी बनता है और स्क्रीन पर आप देख सकते हैं बाकी के जो डिनोमिनेशन है जिनसे कि एक कोरी बनता है। ये सिक्का कॉपर का है और इसका वजन 16.65 ग्राम है। इसका डायमीटर 33.3 एम एम और थिकनेस 2 एम एम है। Shri Khengarji Sawai Bahadur जी के जो सिक्के थे ये 5 ब्रिटिश रूलर्स के साथ जारी किए गए थे, Queen Victoria, Edward eight, Edward seventh, George fifth और जॉर्ज सिक्स के साथ। कॉइन के ऑब्वर्स पर खेंगर जी का नाम देवनागरी में और कॉइन के रिवर्स पर उर्दू में ब्रिटिश रूलर का नाम देखा जा सकता है। तो चलिए देखते हैं कि कॉइन के ऑब्वर्स पर और रिवर्स पर क्या लिखा हुआ है। ऑब्वर्स पर देवनागरी में और रिवर्स पर उर्दू में लिखावट है। ऑब्वर्स में यहाँ पर महाराव Shri Khengarji Sawai Bahadur, नीचे के तरफ Kutch, बीच में Tran Dokda, Tran Dokda के नीचे विक्रम संवत 1987 और उसके ऊपर एक त्रिशूल। ये जो बॉर्डर पर आप देख सकते हैं ये डॉटेड लाइंस और ये दो फूल ये कॉइन की शोभा और बढ़ाते हैं। अब देखते हैं कि रिवर्स पर उर्दू में क्या लिखा हुआ है। जैसे कि मैंने बताया था कि रिवर्स पर ब्रिटिश रूलर का नाम लिखा होता है। दोस्तों, उर्दू हमेशा राइट से लेफ्ट लिखा और पढ़ा जाता है। तो ऊपर की तरफ हम देखेंगे ये लिखा हुआ है यहाँ पर जॉर्ज पंचम, ये यहाँ से यहाँ तक लिखा हुआ है जॉर्ज पंचम यानी कि जॉर्ज फिफ्थ, और यहाँ पर लिखा हुआ है कैसर ये हिंद यानी कि एम्परर ऑफ India. तो ये हुआ जॉर्ज फिफ्थ कैसर हिंद यानी कि George fifth the emperor of India.
नीचे के तरफ ये यहाँ पर ज़र्ब Bhuj यानी कि कॉइन जो Bhuj में छपा हुआ है, और बीच में देखेंगे तो ये सन 1930 लिखा हुआ है। ये 1930 ये इंग्लिश कैलेंडर के जो साल होते हैं ये उसके हिसाब से लिखा हुआ है। ये बीच में एक आप खंजर देख सकते हैं और उसी तरह यहाँ पर भी ऑबर्स के तरफ जैसे था ये डॉटेड लाइंस हैं ये कॉइन की शोभा बढ़ाने के लिए। Indian princely state के सिक्कों के सीरीज़ में और भी काफ़ी सारे वीडियोस को लेकर जल्दी ही मैं आपके सामने आने वाला हूँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसे लगा। तो जुड़े रहिए Unique Coins के साथ। Thanks for watching.